नमस्कार दोस्तों आएए आज हम मसालों के नाम उनके इंग्लिस में जानते हैं जितने भी प्रमुक मसाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेकिन हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जीरा को इंग्लिस में कहते हैं क्यों मिन? स्पेलिंग इसका C-U-M-I-N क्यों में जीरा काली मिर्च काली मिर्च को इंग्लिस में कहते हैं ब्लैक पीपर स्पेलिंग इसका ब्लैक का है B-L-A-C-K पीपर का है P-E-P-P-E-R ब्लैक पीपर मिन्स काली मिर्च हल्दी को इंग्रिस में कहते हैं turmeric spelling है इसका t-u-r-m-e-r-i-c turmeric means healthy next है मारा long long को इंग्रिस में कहते हैं close spelling है इसका c-l-o-v-e-s close means long next है मारा दालचिनी दालचिनी को इंग्रिस में कहते हैं cinnamon स्पेलिง है इसका C-I-N-I-N-A-M-O-N सिनेमन tamanho मेज दालचिनी इलाइची इलाइची को इंग्रीस में कहते हैं न्योट मेज एनी कार्डमोम स्पेलिंग है इसका C-A-R-D-A-M-O-M कार्डमोम मेज इलाइची निष्टे मारा जैफल जाइफल को इंग्लिश में कहते हैं nutmeg spelling है nutmeg का N-U-T-M-E-G nutmeg means जाइफल अजवाइन अजवाइन को इंग्लिश में कहते हैं parsley parsley का spelling है P-A-R-S-L-E-Y parsley means अजवाइन पोस्ता जिसे خस-कस भी कहते हैं इंग्लिश में इसे poppy बोलते हैं spelling है P-O-P-P-Y पॉपी मेंज खस-कस नेश्ट है सर्सो सर्सो को इंग्लिज में कहते हैं मस्टर्ड स्पेलिंग है मस्टर्ड का यम यू यास ट-A-R-D मस्टर्ड में सर्सो लासुन लासुन को इंग्लिज में कहते हैं गार्लिक गार्लिक की स्पेलिंग है G-A-R-L-I-C गार्लिक में लासुन धनिया, धनियों को इंग्लिज में कहते हैं कोरियंडर कोरियंडर का स्पेलिंग है C-O-R-I-A-N-D-E-R कोरियंडर में धनिया केसर, केसर को इंग्लिज में कहते हैं सैफरन सैफरन का स्पेलिंग है S-A-F-O-R-N सैफरन में केसर नमक, नमक को इंग्लिज में कहते हैं साल्ट, साल्ट का स्पेलिंग है स-A-L-T, साल्ट मेंज नमक लाल मिर्च, लाल मिर्च को इंग्लिज में कहते हैं रेड पीपर, रेड पीपर का स्पेलिंग है रेड पीपर, रेड पीपर मेंज लाल मिर्च हिंग, हिंग को इंगलिस में कहते हैं असा फोटिडा, असा फोटिडा का स्पेलिंग है A-S-A-F-O-E-T-I-D-A असा फोटिडा मीन्स होता है हिंग नेश्ट है तेजपत्ता, तेजपत्ता को इंगलिस में कहते हैं बेलीप, बेलीप की स्पेलिंग है B-A-Y-L-E-A-F Bay leaf means तेजपत्ता Sot Sot को इंग्लिज में कहते हैं Dry ginger Dry ginger की spelling है D-R-Y-G-I-N-G-E-R Dry ginger means salt Methi Methi को इंग्लिज में कहते हैं Phenugreek Phenugreek की spelling है Y-E-N-U-G-R-E-E-K Phenugreek means methi Kasuri methi Kasuri methi को इंग्लिज में कहते हैं Dry fenugreek leaves Dry का हो जाएगा D-R-Y Phenugreek का हो जाएगा Y-E-N-U-G-R-E-E-K और leaves का हो जाएगा L-E-A-V-E-S Dry fenugreek leaves means हो जाएगा Kasuri methi Somp Somp को इंग्लिज में कहते हैं Any seed Spelling है any seed का A-N-I-S-E-A-D Any seed means होता है Somp Next है Bड़ी ilači Bड़ी ilači को इंग्लिज में कहते हैं Black card mom इसका spelling है Black का हो जाएगा B-L-A-C-K और card mom का हो जाएगा C-A-R-D-A-M-O-N Black card mom means बड़ी ilači Pudina Pudina को इंग्लिज में कहते हैं Mint Mint की spelling है M-I-N-T Mint means Pudina Sirka Sirka को इंग्लिज में कहते हैं Vinegar Vinegar का spelling है V-I-N-E-G-A-R Vinegar means Sirka Sेंधा नमक Sेंधा नमक को इंग्लिज में कहते हैं Rock Salt Rock की spelling हो जाएगे R-O-C-K और Salt का हो जाएगा Y-A-L-T Rock Salt means सेंधा नमक Ratan Jot Ratan Jot को इंग्लिज में कहते हैं Alkanet Root Alkanet की spelling है A-L-K-A-N-E-T Root का है R-O-O-T Next है मारा Javitri Javitri को इंग्लिज में कहते हैं Mace Mace की spelling है M-A-C-E Mace means Javitri Next है Sohaga Sohaga को इंग्लिज में Borax कहते हैं Spelling है Borax का B-O-R-A-X Borax means Sohaga Kapoor Kapoor को इंग्लिज में कहते हैं Camper Camper की spelling है C-A-M-P-H-O-R Camper means Kapoor Next है गरम मसाला गरम मसाला को इंग्लिज में कहते हैं Spice Blend Spice की हो जाएगी spelling S-P-I-C-E Blend का हो जाएगा B-L-E-N-D Spice Blend means गरम मसाला Next है मारा Himli Himli को इंग्लिज में कहते हैं Tamarine Tamarine का spelling है T-A-M-A-R-I-N-D Tamarine means Himli Next है मारा Harad जिसे Harri भी कहते हैं Spelling है इसका M-Y-R-O-B-A-L-A-N इसका हो जाएगा Myro Balan Myro Balan means होता है Harad Spelling है M-Y-R-O-B-A-L-A-N Next है मुलेटी मुलेटी को इंग्लिज में कहते हैं Lika Rice Lika Rice की spelling है L-I-Q-U-O-R-I-C-E Lika Rice में सोता है मुलेटी Next है मारा कबाब चिनी कबाब चिनी को इंग्लिज में कहते हैं Q-Web Spelling है इसका C-U-B-E-B Q-Web means कबाब चिनी Next हमारा चक्रफोल चक्रफोल को इंग्लिज में कहते हैं Star Anis Star Anis की spelling है Y-A-S-T-A-R Star और Anis का हो जागा A-N-I-S-E Star Anis means होता है चक्रफोल तो दोस्तों ये थे जित्ते भी प्रमुक मसाले हैं उसके नाम इंग्लिज में और हम लोगों ने इसे चित्र के साथ देखा